नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप सीबीएसई बोर्ड के द्वारा आयोजित की गई सीटेट दिसंबर 2021 के दिनांक 23 दिसंबर शिफ्ट के पेपर के संस्कृत पार्ट का कंप्लीट सोल्यूशन देखने जा रहे हैं। सीबीएसई बोर्ड के द्वारा कई शिफ्टों में ऑनलाइन मोड में पेपर का आयोजन किया गया था, जिसमें से ये पांचवें शिफ्ट का पेपर है। अगर आप सभी शिफ्टों के पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन देखना चाहते हैं, साथ ही सीटेट के लिए सभी सब्जेक्ट्स की कंप्लीट pedagogy को डिटेल में समझना और पढ़ना चाहते हैं, तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 121 से 128 तक दिए गए पैराग्राफ पर आधारित पूछा गया था। पैराग्राफ के प्रश्नों को सॉल्व करने की सबसे अच्छी विधि है कि सबसे पहले आप प्रश्नों को देख लीजिए, ताकि जब आप पैराग्राफ पढ़ रहे होंगे तो तुरंत आपको इसका उत्तर क्लिक करेगा। और यहाँ पर कुछ प्रश्न आपको ग्रामर बेस ऐसे मिल जाते हैं जिसको सॉल्व करने के लिए आपको पैराग्राफ पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती है, तो आपका कुछ समय भी बच जाता है। यहाँ पर अगर मैं पूरे पैराग्राफ को अनुवाद करने लगूँ, हिंदी में ट्रांसलेट करने लगूँ, तो बहुत लंबा वक्त आपका लग जाएगा। इस वजह से आपका समय फालतू में व्यतीत ना हो, इस वजह से डायरेक्टली हम लोग प्रश्नों पर चलेंगे और उसके बाद से उसका उत्तर हम लोग इस पैराग्राफ में ढूंढने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो पहला प्रश्न पूछा गया है, वीरवरो कस्य सेवार्थम आगतः। पहले ही लाइन में इसका उत्तर मेंशन किया गया, आप देख पा रहे होंगे, पुरा शोभावती इति नगर्या शूद्रको नाम शूरः प्रजावत्सलः च राजा अभूतः एकदा तस्य राज्यसभायां कश्चन वीरवीरो नाम राजपुत्र सेवार्थम आगतः। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर टू राज्ञः इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, वीरवरः राजानाम कियतिम वृत्तम अचायत। अगली लाइन में इसका उत्तर मेंशन किया गया, देखिए सह राजानाम स्ववृत्तये प्रतिदिनम दीना रस रसत पंचकम अचायत, यानी कि उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक देखिए पंचशतम दिन रानी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, धृतायुधम कस्य विशेषणम अस्ति। यहां पर आप देख सकते हैं वीरवरः नित्यम प्रातः राज्ञा दर्शनम विधाय धृतायुधम सिंह द्वारे स्थित्वा सिंह द्वारम रक्षति स्म, यानी कि ऑप्शन नंबर टू वीर वरस्य इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया है, रात्रौ राजा किम अश्रुरोत, यानी कि रात में राजा ने किसे सुना। यहां पर इसका उत्तर देख सकते हैं, अथ कदा कृष्ण चतुर्दश्याम, यानी कि कृष्ण चतुर्दशी के गहन अंधकार रात में स यानी कि वह राजा कस्या अपि क्रंदम ध्वनिम अश्रुरोत, यानी कि किसी के रोने की आवाज उनके द्वारा सुना गया। चारों विकल्पों में देखिए सिर्फ इसी में क्रंदम ध्वनिम की बात की गई है, तो ऑप्शन नंबर टू स्त्रिया क्रंदम ध्वनिम सही जवाब हो जाएगा, यानी कि स्त्री के रोने की आवाज उनके द्वारा सुना गया। अगला प्रश्न है, रुदती स्त्री कुत्र आसीत। यहां पर इसका उत्तर मेंशन किया गया, देखिए नगर्याः बहिर् वीरवरेण सरः मध्ये रुदती काचित स्त्री, तो रुदती स्त्री के बारे में बात की गई थी, तो उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा सरह मध्य। विकल्प नंबर एक देखिए, सरह मध्य इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, खड़ग इत्यस्मिन अर्थे क शब्द प्रयुक्तः, यानी कि खड़ग किस अर्थ के संदर्भ में निम्न में से कौन सा अर्थ प्रयोग शब्द प्रयोग किया गया है? तो खड़ग का मतलब होता है तरवाल, तलवार, और करवाला का मतलब भी होता है तलवार, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर चार सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखितेषु क्षत्रिय प्रत्यांतम रूपम किम अस्ति, यानी निम्नलिखित में से क्षत्रिय प्रत्यय किसमें प्रयोग किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक अनुसरण, इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, अश्रीरोत इतस्य पदस्य व्युत्पत्ति इयम अस्ति, यानी कि इस अश्रीरोत जो शब्द है इसकी उत्पत्ति किससे हुई है आपसे पूछा जा रहा है। स्क्रीन पर आप श्रु शब्द का धातु रूप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर देखिए लंग लकार में, यहाँ पर एक वचन में देखिएगा, यहाँ पर प्रथम पुरुष में अश्रीरोत होता है। यही प्रश्न में आपसे पूछा गया था। देखिए अश्रीरोत के बारे में पूछा गया था, तो क्या हो जाएगा? लंग लकार हो जाएगा और एक वचन हो जाएगा और प्रथम पुरुष हो जाएगा, ठीक है। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर चार श्रु धातु है, लंग लकार है, प्रथम पुरुष है और एक वचनम है। ऑप्शन नंबर एक चार सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों प्रश्न संख्या एक सौ उनतीस से 135 तक इन एक अन्य पैराग्राफ पर दिया गया था जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। तो चलिए इसके भी प्रश्नों को डायरेक्टली हम लोग सॉल्व करते हैं, क्योंकि इसको ट्रांसलेट करने में आपका काफ़ी लंबा वक्त बीत जाएगा। चलिए डायरेक्टली प्रश्नों पर चलते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है, भूपति ही केन कारणेन दरिद्रः इव जीवितम नयति स्म, यानी कि भूपति का मतलब होता है राजा। राजा किन कारणों की वजह से दरिद्र की तरह जीवन व्यतीत करने के लिए एक तरीके से अग्रसर हुआ। पहले ही लाइन में इसका उत्तर मेंशन किया गया। देखिए कस्मिन श्चिद देशे काश्चिद भूपति आसीत, यानी कि एक देश में एक भूपति का मतलब राजा रहते थे। तस्य नाम मायादासः, उनका नाम मायादास था। अतिलुब्धः, अतिलुब्धः स दरिद्रः इव जीवितम नयति स्म। उत्तर क्या हो जाएगा? अतिलुब्ध हो जाएगा। विकल्प नंबर तीन देखिए, सह लुब्ध आसीत इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, मायादासेन स्पृष्टानि वस्तु वस्तूनि केन कारणेन सौवर्णानि जतानि। दूसरे पैराग्राफ में इसका उत्तर मेंशन किया गया। देखिए मुने वरम लब्धा गृहं प्रविष्टः मायादासा तत्र स्थितानि वस्तूनि अस्पृश्यत तेन स्पृष्टानि वस्तूनि सद्य एव सौवर्णानि जतानि। उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन देखिए, माया दासस्य इच्छानुसारम मुनिना एतद वरम दत्तम यत तेन स्पृष्टानि सर्वाणि वस्तूनि सौवर्णानि भविष्यन्ति। ऑप्शन नंबर तीन सही जवाब है। अगला प्रश्न है, मुनि मायादासस्य समक्षम पुनः कदा प्रकटयत, यानी कि मुनि जो थे वो मायादास जो राजा थे उसके समक्ष पुनः कब प्रकट हुए? यहाँ पर उत्तर देख सकते हैं, हंत कुमारी सुवर्ण प्रतिमा संजाता तदा भाग्यात स एव मुनि नृपते पुरतः प्रत्यक्ष अभवत। तो उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टू देखिए, यदा राजकुमारी स्वर्णमयी संजाता, इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, उद्यानस्य जलेन वस्तुनि कीदृशानि भूतानि। यहाँ पर उत्तर देख सकते हैं, सौवर्णानि वस्तुनि तेन जलेन सिक्तानि स्वाम स्वाम प्रकृति प्राप्तानि। उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन देखिए, स्वाम स्वाम प्रकृतिम प्राप्तानि, इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, राजकुमार्यपि इत्यत्र संधि विच्छेदः करणीयः संधे नाम अपि दीयताम, यानी कि पूछा जा रहा है कि इसमें संधि विच्छेद क्या होगा इस शब्द में। तो देखिए ऑप्शन नंबर टू राजकुमारी प्लस अपि यड़ संधि होगा। देखिए जब यहाँ पर बड़ी ई की मात्रा, राजकुमारी में बड़ी ई की मात्रा है प्लस अपि का अ मिलकर के ये य में कन्वर्ट हो गया है। देखिए यहाँ पर य आ गया है, ठीक है। तो ये क्या होता है? ये यड़ संधि का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर टू सही जवाब है। अगला प्रश्न है, समास्वास्युतम इत्यस्मिन् पदे क प्रत्ययः वर्तते, यानी कि समास युतम में जो प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है वो कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर टू तुमुन प्रत्यय इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, उक्तवा इत्यस्मिन् अर्थे निम्नलिखितेषु क शब्दः प्रयुक्तम शक्यते, यानी कि उक्तवा के संदर्भ में इससे मिलता जुलता अर्थ कौन सा प्रयोग किया गया है आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए उक्तवा का मतलब होता है टू स्पीक, यानी बोलने के सेंस में, और ऑप्शन नंबर टू देखिए कथ इत्वा इसका बिल्कुल समान अर्थ दे रहा है, इस वजह से विकल्प नंबर दो सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, भाषा शिक्षण संदर्भे किम सत्यम नास्ति, यानी कि भाषा के शिक्षण के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सत्य नहीं है। निगेटिव सेंस में आपसे पूछा गया। पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे, दिया गया है भाषा योग्यतया एकस्याः भाषायाः द्वितीयस्यां भाषायाम अंतर्युतम शक्यन्ते। यहाँ पर अंतर्युतम का मतलब हस्तांतर के सेंस में आया हुआ है, यानी कि जो लैंग्वेज स्किल्स होते हैं वो ट्रांसफरेबल होते हैं एक भाषा से दूसरी भाषा में। ये बात तो बिल्कुल सही है। कैसे? जैसे कि हम लोग मान लीजिए हिंदी में आप ग्रामर पढ़ रहे हैं, ग्रामर के अंतर्गत संज्ञा पढ़ते हैं, सर्वनाम पढ़ते हैं, वही चीज़ तो आप अंग्रेजी यानी कि जो टारगेट लैंग्वेज है उसमें आप नाउन प्रोनाउन पढ़ रहे हैं, या फिर वर्ब और, और भी चीज़ें जो ग्रामर की आप पढ़ते हैं वो एक भाषा में जिस प्रकार से आपने उसका नियम पढ़ा है दूसरी भाषा में भी उसी प्रकार से उसका नियम होता है। यानी कि जो भाषा की योग्यता है यानी कि लैंग्वेज स्किल्स हैं वो ट्रांसफरेबल हैं एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में। यही आपसे कहा जा रहा है अंतर्युतम का मतलब हस्तांतरण के सेंस में था, तो ये तो बिल्कुल पॉजिटिव है, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा क्योंकि निगेटिव सेंस वाला पूछा गया है। दूसरा देखिए, प्रत्येकम छात्रम बहुभाषाणाम शिक्षणस्य योग्यतायां धारयति यदि तस्मै उचित अवसरम समयश्च दीयताम, यानी कि ये कहा जाता है कि प्रत्येक जो बालक है वो जन्म से ही विभिन्न प्रकार की भाषाओं को धारण यानी शिक्षण करने की योग्यता के साथ जन्म लेता है, अगर उसे उचित अवसर प्रदान किया जाए, यानी कि अगर उसको सही इन्वायरमेंट दिया जाए तो प्रत्येक बच्चा एक से ज़्यादा भाषा को सीख सकता है। ठीक है, तो ये भी बिल्कुल पॉजिटिव था, क्योंकि जो मनोवैज्ञानिक थे नॉम चॉम्स्की, उन्होंने यही कहा था कि बच्चे जन्मजात इस प्रकार के गुणों को लेकर के जन्म लेते हैं कि वह एक से ज़्यादा भाषा को सीख सकते हैं अगर नेचुरल इन्वायरमेंट उनको दिया जाए। तो ये भी बिल्कुल पॉजिटिव था, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा। चौथा विकल्प देखिए, मातृभाषा द्वितीयस्या विदेशिक्या भाषाया शिक्षणे सहायताम करोति, यानी कि ये कहा जा रहा है कि जो मातृभाषा जो मदर टंग है वो द्वितीय भाषा जिसे विदेशी भाषा कह सकते हैं, यानी कि फॉरेन लैंग्वेज या फिर सेकेंड लैंग्वेज, ठीक है, और टारगेट लैंग्वेज, उसके शिक्षण में सहायता करती है। ये बात तो बिल्कुल सही है। हमने ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड पढ़ा है जिसमें जो टारगेट लैंग्वेज था, जो विदेशी भाषा है, जो सेकेंड लैंग्वेज है, अंग्रेजी है, उसके कठिन वर्ड्स को हम लोग मदर टंग यानी हिंदी में ट्रांसलेट करके देखते हैं ताकि उस चीज़ों को आसानी से समझ पाए। यानी जो हिंदी है, जो हमारी मदर टंग है, वो कहीं ना कहीं टारगेट लैंग्वेज इंग्लिश को सीखने में हमारी सहायता कर रहा है। यही तो विकल्प कह रहा है, इस, इसलिए ये भी पॉजिटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर तीन देखिए क्या कहा जा रहा है, मातृभाषा यानी कि मदर टंग जो है वो द्वितीय यानी कि दूसरी भाषा, विदेशिक्या यानी विदेशी भाषा शिक्षणे बाधाम करोति, यानी कि जो मातृभाषा है वो सेकंड लैंग्वेज को सीखने में बाधा उत्पन्न करती है। क्या ऐसा है? क्या अगर आपने हिंदी सीख लिया मातृभाषा तो क्या अंग्रेजी सीखने में वो बाधा करती है? बाधा नहीं करती है, बल्कि उसके उसमें हेल्प करती है कि जो चीज़ें हमें अंग्रेजी में नहीं पता होती है उसको हम लोग हिंदी में ट्रांसलेट करके उस चीज़ को सीख पाते हैं। तो ये बाधा नहीं होती है, चूंकि ये निगेटिव था इस वजह से यही आपका उत्तर हो जाएगा, क्योंकि प्रश्न में आपसे निगेटिव सेंस में पूछा गया था। विकल्प नंबर तीन सही जवाब है। अगला प्रश्न है, सा प्रक्रिया यस्याः माध्यमेन छात्रः पठनम शिक्षति कथ्यते, यानी कि वह प्रक्रिया जिसके माध्यम से जो शिक्षार्थी है वो पढ़ना सीखते हैं उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, आपसे पूछा जा रहा है। तो उस प्रक्रिया को डेवलपमेंटल प्रोसेस कहा जाता है, यानी कि विकासात्मिका। ऑप्शन नंबर टू विकासात्मिका इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यदा छात्रः द्वितीयां तृतीयां वा भाषां शिक्षति एतत् कथ्यते, यानी कि जब एक बालक किसी भाषा को दूसरी भाषा के रूप में या फिर तीसरी भाषा के रूप में सीख रहा होता है तो इसे हम लोग क्या कहते हैं। तो देखिए, पहली भाषा जो होता है वो बच्चे की मदर टंग होता है। जब बच्चा परिवार में जन्म लेता है तो नेचुरल इन्वायरमेंट में लोगों के संपर्क में आने की वजह से और अपने आप को अभिव्यक्त करने के लिए उनके द्वारा बोली जा रही भाषा को हूबहू वो अनुकरण करके सीख लेता है। इसे हम लोग भाषा का अर्जन कहते हैं, ठीक है, जिसमें बच्चे को कोई भी ग्रामर का रूल नहीं बताया गया, वो नेचुरल इन्वायरमेंट में उस भाषा को एक्वायर किया था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो बात की जा रही है ये प्रथम भाषा की नहीं बात की जा रही है, ये द्वितीय भाषा और तृतीय भाषा की बात की जा रही है, यानी टारगेट लैंग्वेज की बात की जा रही है। तो, तो जो टारगेट लैंग्वेज होता है वो बच्चे को औपचारिक तरीके से विद्यालय में पढ़ाया जाता है ग्रामर के नियमों के अंतर्गत। तो जब भी बच्चा प्रयास करेगा ग्रामर के नियम को सीखने के लिए, तो प्रयास के माध्यम से उसके व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को हम लोग अधिगम करते कहते हैं और इसी को अंग्रेजी में लर्निंग कहते हैं। यानी कि देखिए चौथा विकल्प क्या हो जाएगा, भाषा अधिगम, यानी कि भाषा का अधिगम, यानी कि जब भी ग्रामर के नियमों के अंतर्गत औपचारिक तरीके से किसी भाषा को सीखी जाती है तो उसे भाषा का अधिगम कहते हैं। और जब व्यवहारिक तरीके से बिना किसी ग्रामर के नियमों के अंतर्गत अनौपचारिक तरीके से भाषा को बच्चे अनुकरण करके सीख लेते हैं तो उसे भाषा का अर्जन कहते हैं। चूंकि यहाँ पर सेकंड और थर्ड टारगेट लैंग्वेज की बात की गई थी, इस वजह से ये भाषा का अधिगम है, लैंग्वेज लर्निंग है। ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, भाषा कक्षायाम कथनानाम उपयोगे का प्रक्रिया समाचीना वर्तते, यानी कि एक भाषा की कक्षा में जो स्टोरी टेलिंग होती है, जो कहानी कथन होता है, वो आ, कौन सा निम्न में दिए गए विकल्पों के अनुसार अप्रोप्रिएट है। तो देखिए बच्चे को कहानी केवल इसलिए नहीं सुनाई जाती कि उसको कहानी सुनने में मजा आ रहा है, बल्कि जो कॉन्सेप्ट है उसको कहानी में पिरो करके बताया जाता है। जैसे कि देखिए भाषा की कक्षा है तो भाषा की कक्षा में बच्चे को व्याकरण भी बताया जाएगा। तो एक कहानी सुनाई जाती है इस प्रकार से कि मान लीजिए बच्चे को अगर संज्ञा के बारे में बतानी है तो उसी हिसाब से कहानी को तैयार किया जाएगा, और मान लीजिए बच्चे को विशेषण के बारे में बताना है तो कहानी उसी के कॉन्टेक्स्ट में उसी से संदर्भित तैयार किया जाएगा। यानी कि जो कहानी सुनाई जा रही है वो पहले से स्ट्रेटजी के अंतर्गत यानी कि प्रविधि के अंतर्गत उसको तैयार किया जाता है। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर तीन प्रविधि रूपे कथा श्रवणम, इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। यानी पहले से ये स्ट्रेटेजी तय किया जाता है। जैसे कि मान लीजिए बच्चे को काल पढ़ाना है यानी कि टेंस पढ़ाना है, तो आप लोग कैसे बताएंगे, एक समय में एक राजा था, तो यहाँ पर ये घटना घट चुकी है, तो बच्चे को आप बता सकते हैं कि ये चूंकि घटना घट चुकी है, पहले की घटना है, इस वजह से ये पास्ट टेंस में है। कल मैं खाना खाऊंगा, तो ये क्या है, इस प्रकार से कहानी में पिरो करके आप बच्चे को फ्यूचर टेंस के बारे में बता सकते हैं। तो वही कहा जा रहा है कि प्रविधि रूपे कथा श्रवणम, ऑप्शन नंबर तीन सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, चतुर्थ कक्षायाः यानी चौथी कक्षा में अध्यापिका छात्रेभ्यः बहूनि वाक्यानि अयच्छत येसु, यानी कि चौथी कक्षा में एक अध्यापिका के द्वारा बहुत से वाक्य दिए गए जिसमें से कुछ वर्ड प्रयोग हो रहे थे, जैसे कि देखिए to, in, into, with, for इत्यते शब्दा प्रयुक्ता आसन, यानी कि उनमें ये सभी शब्द प्रयोग किए गए थे। आगे पढ़िए, छात्राः एतान शब्दान निरीक्ष निरीक्षितवन्तः, यानी कि छात्रों को इन सभी शब्दों को निरीक्षण करने के लिए बोला गया। आगे देखिए, अध्यापिका एतान शब्दान स्थिति सूचकान अकथयत। उसके बाद से अध्यापिका ने बताया कि ये सभी जो शब्द हैं वो स्थिति सूचक हैं, ठीक है, यानी पोजीशन बताने वाले शब्द हैं। पश्चात सा तेभ्यः कांचिद अन्यानि वाक्यानि अयच्छत येषु एतान शब्दान प्रयुक्तम अकथयत, यानी कि उसके बाद से जो अध्यापिका है उनके द्वारा अन्य वाक्य बताए गए और उस वाक्य में इन सभी पोजीशन यानी स्थिति सूचक शब्दों को खोजने के लिए कहा गया। अंत में देखिए, अंते स अकथयत एत एदा शब्दा पूर्व सर्गा, जिसे प्रीपोजिशन कहते हैं, ऐसा पद्धति का कथ्यते, यानी कि अंत में शिक्षिका ने बच्चों को बताया कि ये प्रीपोजिशन वर्ड है, ये जो भी वर्ड उनके द्वारा बताया गया था टू, इन, इनटू, विद और फॉर, ये सभी प्रीपोजिशन वर्ड हैं जिसे पूर्व सर्गा संस्कृत में कहा जाता है। तो अब आपसे प्रश्न में ये पूछा जा रहा है कि ऐसा पद्धति का कथ्यते, यानी कि इस पद्धति को क्या कहते हैं, तो ये बच्चे को कॉन्शियस किया जा रहा है, जागरूक किया जा रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर तीन देखिए, चेतना जागृति, कॉन्शियसनेस रेजिंग, इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, विद्यालयी शिक्षायाम नीति रूपे बहुभाषीयता इत्यस्य को अर्थ, यानी कि आपसे पूछा जा रहा है कि मल्टीलिंगुअलिज्म एक पॉलिसी के तौर पर, एक नीति के तौर पर बहुभाषिकता जो होती है उसे स्कूल एजुकेशन में इसका क्या अर्थ है आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो देखिए, मल्टीलिंगुअलिज्म यानी कि बहुभाषिकता को एनसीएफ 2005 और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 दोनों संसाधन के रूप में देखते हैं। यानी इसका मतलब ये होता है कि कक्षा में अलग अलग सांस्कृतिक पृष्ठभूमि से आए हुए बालक हो सकते हैं, जैसे कि पंजाब का बालक हो सकता है, उड़ीसा का बालक हो सकता है, साउथ का बालक हो सकता है, तो सबकी लैंग्वेज अलग होगी, मदर टंग अलग होगी। पंजाब का पंजाबी होगा, उड़ीसा का उड़िया होगा, इसी प्रकार से साउथ का या तो मलयालम या तो तेलुगु हो सकता है और यूपी वाले का हिंदी होगा। तो इस कंडीशन में सबकी मदर टंग अलग अलग है, लेकिन जो बच्चे होंगे उनको उनकी मातृभाषा में अपने आप को एक्सप्रेस या फिर अभिव्यक्त करने का मौका दिया जाए, यानी सभी के मातृभाषा को सम्मान की नज़र से देखा जाए टीचर के द्वारा कक्षा में, और सबको अपने आप को अभिव्यक्त करने के लिए उनकी मातृभाषा में बोलने के लिए स्वतंत्रता दी जाए। यानी इससे फायदा क्या होगा, एक तो बच्चे अपने अपना मदर टंग तो जान ही रहे हैं, साथ ही साथ जब दूसरा बच्चा जो कि किसी दूसरे मदर टंग से संबंधित है, जब वो कक्षा में अपने आप को अभिव्यक्त कर रहा होगा तो उसके शब्दावलियों को दूसरा बच्चा भी सुन रहा होगा और कहीं ना कहीं उनके शब्दावलियों से अवगत हो रहा होगा। यानी कि बहुभाषिकता में क्या होता है, बच्चा मदर टंग तो अपना खुद का जान ही रहा है, साथ ही दूसरी भाषाओं के बारे में भी वो धीरे धीरे जानने लगता है। यानी कि विकल्प एक देखिए क्या कहा जा रहा है, सर्वे बालकाः मातृभाषायाम गृह भाषायाम विद्यालय अध्ययनं प्रारभन्ते प्रारंभन्ते यदा ते प्रगतिं कुर्वन्ति तदा अन्यासां भाषाणां वृद्धि कुर्वन्ति। यानी कि प्रत्येक बालक के लिए मातृभाषा से उसके विद्यालय का अध्ययन प्रारंभ करके उसको दूसरी भाषा, अनायास भाषाणाम यानी कि दूसरी भाषा के तरफ ले जाना, यानी कि प्राइमरी स्तर के बच्चों के लिए पहले उनके मदर टंग से प्रारंभ करके अन्य भाषाओं के बारे में वो लोग जानते हैं। जैसे कैसे बच्चा दूसरा अब अपने आप को एक्सप्रेस कर रहा था, तो जो दूसरा मदर टंग वाला बच्चा है निश्चित तौर पर उसकी शब्दावली को अन्य बच्चे भी सुन रहे होंगे जो कि अदर मदर टंग वाले होंगे, तो उनके भी शब्दावलियों में वृद्धि होगी। और मदर टंग तो वो बच्चा जान ही रहा है अपना, साथ ही साथ उसके भी मदर टंग के कुछ शब्दावलियों के बारे में जान जाता है। यानी कि अपने मातृभाषा के साथ साथ दूसरों की मातृभाषा के भी बारे में बच्चा जान रहा है, यानी अपनी मातृभाषा से प्रारंभ करके दूसरे की मातृभाषा के बारे में भी धीरे धीरे वो लोग आगे बढ़ते हैं। तो ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल पॉजिटिव था और यही आपका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, प्रारंभिकेषु वर्षेषु छात्राणां त्रुट्यः, यानी कि प्रारंभिक वर्षों में, अर्ली स्टेजेज में बच्चों के त्रुटियों को किस प्रकार से हैंडल करना चाहिए, एज ए टीचर आप किस प्रकार से हैंडल करेंगे, आपसे पूछा जा रहा है। पहला विकल्प दिया गया है तत्काल में संशोधित धित्वया। देखिए थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं कि त्रुटि के बारे में क्या होता है कि बच्चों को जब आप तुरंत त्रुटि को संशोधित कर देते हैं बिना उसको उसका कारण बताए, तो बच्चा उस समय तो कह देगा कि हाँ मैं समझ गया हूं, लेकिन चूंकि आपने उसके पीछे क्या कारण था, आखिर उसने गलती क्यों की, उसका ना तो एनालिसिस किया और ना ही बच्चे को गलती का कारण बताया, आपने सिर्फ गलती को सुधार दिया। जैसे कि मान लीजिए बच्चा अगर ख लिख रहा है, ठीक है, और इसको र लिख रहा है, और अगर इन दोनों में अंतर नहीं कर पा रहा है क्योंकि यहाँ पर ये दोनों चीज़ें दोनों में कॉमन है, तो अगर आप बच्चे को केवल उसकी कॉपी में र की जगह ख लिख दिया है, तो अगर काट के केवल आप इसको सुधार देंगे तो बच्चे को इसका ज्ञात नहीं हुआ, उसके संज्ञान में नहीं आया कि बच्चे ने गलती की थी। यानी कि तुरंत नहीं सुधारना चाहिए। आप एज ए टीचर पहले उसका एनालिसिस करेंगे कि आखिर बच्चा गलती क्यों कर रहा है, क्या उसको कॉन्सेप्ट क्लियर है या नहीं। अगर नहीं है तो पहले आप कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे और बच्चे के संज्ञान में लाएंगे कि ये गलती थी, और अब जब बच्चा उसको समझ लेगा तो उसके संज्ञान में आ गया, तब वो भविष्य में इस प्रकार की गलती को नहीं दोहरा रहा होगा। ठीक है, इसी को ध्यान में रख करके आपको उत्तर देना है। पहला विकल्प दिया गया है तत्काल में संशोधित संशोधयित्वाया, यानी कि तुरंत जो गलती की गई है बच्चे के द्वारा उसको संशोधित करने की बात की जा रही है। तो ये विकल्प बिल्कुल बिल्कुल निगेटिव था, क्योंकि पहले एज ए टीचर आप उसका एनालिसिस करेंगे, उसके बाद से उसको संज्ञान में लाएंगे, बच्चे के संज्ञान में लाएंगे, तब जाकर के उसके त्रुटि को संशोधित करेंगे, तत्काल नहीं करेंगे। ये निगेटिव था, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, कदापि ना संशोधित्वा, यानी कि कहा जा रहा है कि बच्चे की गलती को कभी भी सुधार करना ही नहीं चाहिए, तो बिल्कुल ही निगेटिव है। अगर आप एज ए टीचर बच्चे की गलतियों का सुधार नहीं करेंगे तो भविष्य में वो गलती बार बार दोहराएगा। ठीक है, तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। चौथा विकल्प देखिए, सश्रम अभ्यासेन संशोधयित्वा। सश्रम कहने का मतलब कि आ, आ, एक तरीके से उन पर थोपने के सेंस में है कि तुमने ये गलती कर दी है। अब उसको बच्चे को ये एहसास दिलाया जा रहा है एज ए टीचर आप उसको बार बार ये एहसास दिलाने की गलती करें कि उसने बहुत बड़ा पाप कर दिया, ठीक है। तो ये बच्चे को इस प्रकार से डांटना नहीं है या फिर मारना नहीं है कि तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी है। और ये कहा जा रहा है कि अभ्यास यानी ड्रिल के माध्यम से उसको संशोधित करने के, देखिए बच्चे को मान लीजिए कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, अब बार बार उसका अभ्यास बच्चे को करा रहे हैं, उसका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं था, तो कितना भी आप उसको प्रैक्टिस करा लीजिए वो गलती बार बार करेगा ही करेगा, क्यों? क्योंकि उसका कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं है। तो जब तक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा तब तक बच्चे के उस गलती को भविष्य में भी दोहराने की संभावना बनी रहेगी। इस वजह से ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर तीन देखिए, अभ्यासेन ध्यान गताः कर्तव्य कर्तव्याः। यहां पर देखिए ध्यान गता का मतलब क्या हो गया, बच्चों के संज्ञान में लाने की बात हो रही है, और जब बच्चों के संज्ञान में आ गया, अब उसके बाद जब उसका आप अभ्यास करा रहे होंगे तब बच्चे उस गलती को दोबारा नहीं दोहराएंगे। क्यों? क्योंकि अब बच्चा कॉन्सेप्ट समझ चुका है, अब वो जान चुका है कि मेरे द्वारा यहां पर गलती की गई थी और वो गलती क्या थी और क्यों थी, इसके बारे में भी बच्चा जान चुका है। तो अब वो भविष्य में इस प्रकार की जब अभ्यास कर रहा होगा तब वो इस प्रकार की गलती को नहीं दोहराएगा। तो यही चूंकि पॉजिटिव था इस वजह से यही आपका उत्तर हो जाएगा, विकल्प नंबर तीन सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया है, पंचमी कक्षायाः काचिद अध्यापिकाः समूहेषु स्वछात्रान् विमर्श युतम कथयति यत् तेषां रुचि का अस्ति का च और रुचि अस्ति। यानी कि पांचवी कक्षा की कोई अध्यापिका बच्चों को समूह में बांट देती है और खुद से उनको विमर्श करने के लिए कहती है कि क्या उनको पसंद है और क्या उनको पसंद नहीं है, ठीक है। उसके बाद से विचार विमर्श करने के बाद से आप देखिए विमर्श अंतरम सा तान स्वविचारम कतिपयेषु वाक्येषु लिखितुम निर्देशित निर्देशति। यानी कि विचार विमर्श के बाद से उनको कुछ वाक्य लिखने के लिए कहती है, निर्देश देती है टीचर, ठीक है। आगे पढ़िए, छात्राः स्वविचारान् अलिखत तद तदनु एकस्याः रूपरेखायाः निर्माणं कृतवन्तः। यानी कि उसके बाद से उस विचारों के बाद से वो एक रूपरेखा तैयार करते हैं और अंत में देखिए एकम परिच्छेदम च लिखितवन्तः, और अंत में एक परिच्छेद यानी कि एक पैराग्राफ उनके द्वारा लिखा जाता है। अब आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि लेखन संदर्भे इमाम पद्धति त्वम किम कथिष्यसि, यानी कि लेखनी लिखने की यह पद्धति क्या कहलाएगी आपके अनुसार आपसे पूछा जा रहा है। तो यहां पर देखिए ये लेखन संदर्भे प्रक्रिया पद्धति है। प्रक्रिया पद्धति का मतलब क्या हो गया कि ये प्रोसेस है, प्रोसेस अप्रोच है। कहने का मतलब कि बच्चे पहले विचार विमर्श किए, उसमें से कुछ पॉइंट्स उन्होंने निकाला, उस पॉइंट्स पर फिर से विचार करने के बाद से एक रूपरेखा यानी कि एक ड्राफ्ट तैयार किया और अंत में जाकर के वो लिख लिख रहे हैं। तो ये क्या है, ये लिखने की लेखन अभिव्यक्ति की प्रोसेस के अंतर्गत किया जा रहा है, यानी पूरा प्रोसेस इसमें बताया गया है। पहला विकल्प देखिए, यहाँ पर आउटपुट की बात की जा रही है, प्रोडक्ट की बात की जा रही है। प्रोडक्ट का मतलब क्या कि फाइनल उसमें जो लेख जो पद, एक तरीके से जो पैराग्राफ लिखना था वो केवल होता, लेकिन यहाँ पर पूरा प्रोसेस फुलफिल किया गया है कि पहले बच्चों को विचार विमर्श करने के लिए बोला गया, उसके बाद से जो बच्चे विचार विमर्श कर रहे हैं उसमें से कुछ मेन पॉइंट्स को निकाल करके नोट डाउन करने के लिए बोला गया, उसके बाद से एक फाइनल ड्राफ्ट तैयार किया गया बच्चों के द्वारा और अंत में लिखा गया। तो ये पूरा प्रोसेस था, इस वजह से प्रोसेस अप्रोच ऑप्शन नंबर टू सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, काचिद अध्यापिका यानी कि एक शिक्षिका के द्वारा छात्राणाम शिक्षण से यानी छात्रों के आ, सीखने के निष्पादन यानी कि उनके सीखने के आउटपुट च भिन्न भिन्न वसर वसरेषु कानिचित प्रकरणानि एकत्र एकत्रितानि करोति, यानी कि भिन्न भिन्न सीखने के अवसर और उनमें उनके परफॉर्मेंस को, उनके प्रकरण को वो एकत्रित करती है यानी कि इकट्ठा करती है। उसके बाद से देखिए सा तानी मूल्यांकन अभिलेखे लिखितम अंक कितानी करोति, इसके बाद से उनके परफॉर्मेंस को वो एक अभिलेख, एक मूल्यांकन अभिलेख के तौर पर लिख करके तैयार करती है। अब आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है ऐसा मूल्यांकन प्रक्रिया का कथ्यते, यानी कि यह मूल्यांकन की प्रक्रिया क्या कहलाएगी। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर शिक्षण शैक्षणिक पद्धति आ, मतलब कि बच्चों के द्वारा जो आ, सीखने की गति है, जो उनका शैक्षणिक प्रोग्रेस है, शैक्षणिक आउटपुट है, उसको नोट डाउन किया जा रहा है। और जब भी शैक्षणिक प्रोग्रेस को नोट डाउन किया जाता है, किसी अभिलेख के तौर पर तैयार किया जाता है, तो ये हमेशा पोर्टफोलियो होता है। देखिए थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन होगा, पोर्टफोलियो में होता है जो बच्चों की शैक्षणिक प्रगति है उसको मेंटेन किया जाता है, और जो एनेक्डोटल रिकॉर्ड होता है उसमें बच्चों के व्यवहारिक पक्ष को यानी उसके व्यवहार में अगर कुछ परिवर्तन हुआ है तो उसको नोट डाउन एनेक्डोटल में किया जाता है, यानी एनेक्डोटल व्यवहार से संबंधित है और शैक्षणिक प्रगति जो है वो पोर्टफोलियो उसमें मेंटेन किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर एक देखिए, पत्राधान मूल्यांकनम यानी पोर्टफोलियो, इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखितेषु भाषा शिक्षण से का प्रविधि शिक्षण परिणाम केंद्रित अस्ति, यानी कि ये पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से भाषा शिक्षण की कौन सी पद्धति लर्निंग आउटपुट पर, लर्निंग आउटकम पर फोकस करती है। ठीक है, तो लर्निंग आउटकम का हम लोग शिक्षण परिणाम केंद्रित कहते हैं। देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही जवाब है, यानी कि कॉम्पिटेंसी बेस्ड, यानी कि कॉम्पिटेंसी को uh, हिंदी में क्षमता कहते हैं, क्षमता आधारित भाषा अध्यापन। देखिए भाषा सिखाने का उद्देश्य बच्चे को इतना क्षमतावान बनाना होता है कि वह अपने आप को बोल करके और लिख करके अभिव्यक्त कर पाए, या फिर किसी के द्वारा बोली जा रही भाषा को सुन करके समझ पाए, या फिर लिखी गई अभिव्यक्ति को पढ़ करके उसका अर्थ ग्रहण कर पाए। तो ये सब क्या है, ये क्षमता है, बच्चे को क्षमतावान बनाया जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर टू देखिए, क्षमता श्रितम भाषा अध्या अध्यापनम यानी कि कॉम्पिटेंसी बेस्ड, इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, काचिद अध्यापिका प्रकरणानुसारम शब्दग्रहम शिक्षुतम स्वगृहात् पत्राणि क्रीडनकानि च आनयत एत पदार्थाः किम कथ्यन्ते, यानी कि ये कहा जा रहा है कि देखिए यहाँ पर क्रीडनकानि का मतलब होता है खिलौने, यानी कि बच्चों को शब्दावलियों के बारे में, शब्दों के बारे में पढ़ाने के लिए बच्चों के अपने घर से संबंधित खिलौने, बच्चों के खुद के खिलौने से प्रकरण के संदर्भ को जोड़ करके बताया जाता है शब्दों को बताने के संदर्भ में। तो ये पद्धति, ये पदार्थ क्या कहे जाएंगे? तो यहाँ पर देख लीजिए, बच्चों के खिलौने से जोड़ करके बच्चों को शब्दों के बारे में बताया जा रहा है। तो ये क्या है? ये रियालिया हो जाएगा, यानी कि यथार्थ संपदा, यानी कि वास्तविक चीजों से जोड़ करके बच्चे को बताया जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर टू यथार्थ संपदा इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, काचित अध्यापिका यानी एक अध्यापिका के द्वारा स्वकक्षाम यानी अपनी कक्षा में चतुर्णा यानी कि चार बच्चों के समूह में विभाजित कर दिया जाता है, यानी कि एक अध्यापिका ने अपने बच्चों को, कक्षा के बच्चों को चार चार के ग्रुप में उसने बांट दिया। आगे पढ़िए, विचारोत्तेजक विमर्शे यानी विचार उत्तेजक विचार विमर्श यानी कि ब्रेन स्टॉर्मिंग की बात की जा रही है। सा छात्रेभ्यः वह छात्र भूत दृश्यानम भवनानम व्यक्तिनाम विचार प्राद्यत, यानी कि उसके बाद से उनको एक तरीके से ब्रेन स्टॉर्मिंग के लिए इन सभी टॉपिक्स के बारे में बताया गया। आगे देखिए, सा प्रश्नानाम माध्यमे विचारान एकात्रान कर्तुम आदिशत, यानी कि उसके बाद से उनको इन सब पर विचार विमर्श करने के लिए आदेशित किया गया और साथ ही साथ यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस पूछने और रिपोर्ट तैयार करने की बात की गई है। देखिए यहाँ पर बोला गया ना कि विचार एकत्रान, एकत्रान करने का मतलब कि किसी के बातों को रिपोर्ट के तौर पर एकत्रित करना। आप रिपोर्ट के तौर पर एकत्रित कैसे कर पाएंगे जब आप किसी से प्रश्न पूछ रहे होंगे। और आगे देखिए, आलेखमपि, आलेख यानी कि रिपोर्ट तैयार करने की बात की जा रही है, लिखतुम सा आदेशितम यानी कि उसे लिखने के लिए टीचर के द्वारा बोला गया। अब आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है एतत् कार्याम किम कथ्यते, यानी कि यह कार्य क्या कहा जाएगा। तो देखिए सबसे पहले बच्चों को ग्रुप में बांटा गया और ग्रुप के बाद से उनको एक असाइन असाइनमेंट दे दिया गया कि आप यहाँ पर जाइए, लोगों से प्रश्न पूछिए और उसका जो भी उनके द्वारा जवाब दिया जा रहा है वो आप मेंटेन करिए, डाटा मेंटेन करिए, यानी कि रिपोर्ट तैयार करिए। तो ये क्या है? ये प्रोजेक्ट कार्य है। ऑप्शन नंबर एक देखिए, प्रयोजन, प्रयोजना कार्यम, इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, प्रोजेक्ट वर्क सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया है, काचिद अध्यापिका डैफोडिल्स इति कविता पाठनात् पूर्वम, यानी कि एक अध्यापिका है जो कि एक कविता जिसका शीर्षक है डैफोडिल्स, इसको पढ़ाने से पूर्व तृतीय कक्षायाः यानी तीसरी कक्षा के बालकों को, छात्रों को कथयति यत ते पुष्पणाम, यानी कि उनसे कहती है कि फूल तृण पादनाम, यानी कि एक तरीके से तृण पादनाम का मतलब यहाँ पर घास से संबंधित है, ठीक है। विषय ये पार्श्व वर्तनी क्षेत्रे विद्यालयस्य मार्गे वा विद्यवन्ते विद्यन्ते, यानी कि घर से विद्यालय आते समय जब उनके घर से विद्यालय आते समय मार्ग में उनके द्वारा जब फूलों को और घास को इस प्रकार से वो देखें और उस पर विचार करने के लिए बोला गया, ठीक है, और अपने विचार को दूसरों से विचार विनिमयम यानी कि दूसरे से कम्युनिकेट करने के लिए बोला गया। सा कम प्रयासम करोति यानी कि वह टीचर क्या प्रयास कर रही है, तो उसके द्वारा ये प्रयास किया जा रहा है कि जो डैफोडिल्स है यानी कि एक तरीके से फूल का नाम है ये, तो इसके फूल चैप्टर को पढ़ाने से पहले वो बच्चे को उनके परिवेश में मिलने वाले फूल और घास और इस टाइप के चीज़ों को पहले वो बताना चाहती है कि बच्चे उस पर ध्यान आकर्षित करना सीखें, यानी कि बच्चे के पूर्व ज्ञान को जोड़ करके वो आगे का ज्ञान देना चाहती है। तो ऑप्शन नंबर टू देखिए, पूर्ववर्ती ज्ञानम कक्षा पाठनेय ज्ञानेन च योज्यति, यानी कि पूर्व ज्ञान को आगे के ज्ञान से वो जोड़ने की कोशिश कर रही है। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल पॉजिटिव है और यही इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, भाषा शिक्षण से विषय किम कथनम सत्यमस्ति, यानी कि भाषा शिक्षण के विषय में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है। चौथे विकल्प से शुरुआत करेंगे। दिया गया है द्वितीय भाषायाः शिक्षणे प्रथम भाषा बाधा भवति, यानी कि द्वितीय भाषा टारगेट लैंग्वेज सीखने में प्रथम भाषा बाधा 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 लाती है, ऐसा कहा जा रहा है। तो ये विकल्प निगेटिव है क्योंकि आप ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड के अंतर्गत अपनी मातृभाषा का यूज करते हैं टारगेट लैंग्वेज को सीखने में, तो ये बाधा उत्पन्न नहीं करती बल्कि उसकी मदद करती है, इस वजह से ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। बात करेंगे दूसरे विकल्प की। दूसरा विकल्प दिया गया है छात्रेभ्यः आवश्यक्यम अस्ति यत ते पठनात् पूर्व लेखनम कुर्यम, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि आपसे कहा जा रहा है कि बच्चों को यानी जो शिक्षार्थी हैं उनको ये आवश्यक है कि पढ़ना सीखने से पहले वो लिखना सीखें, यानी ये कहा जा रहा है कि पढ़ने से पहले वो लिखना सीखें, इस प्रकार का आपसे बोला जा रहा है। तो ये निगेटिव है, क्यों? क्योंकि जो भाषा के जो चार कौशल होते हैं, पढ़ना, लिखना, सुनना और बोलना, ऐसा नहीं है कि जब प्राइमरी में बच्चा जाता है तो पहले उसको केवल पढ़ाया जाएगा, सुनना या फिर बोलने जैसे अपने आप को एक्सप्रेस करने का मौका नहीं दिया जाएगा। चारों कौशल एक साथ विकसित किए जाते हैं बच्चे में। तो ये कहा जा रहा है कि एक कौशल के पहले दूसरे कौशल को विकसित करने के लिए, तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। पहला देखिए, लेखनात् पूर्वम पठनम प्रवर्त प्रवर्तते, यानी कि ये कहा जा रहा है कि राइटिंग से पहले यानी लिखने से पहले बच्चों में पठन पठन क्रिया को विकसित करने के संदर्भ में है, तो ये बिल्कुल गलत है क्योंकि सभी कौशल को एक साथ विकसित किया जाता है, ये भी गलत हो गया। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर तीन देखिए, पठनम यानी कि पठन कौशल, लेखनम यानी कि लेखन कौशल, च उभे सह गच्छता, यानी दोनों एक साथ चलते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि जो रीडिंग और राइटिंग स्किल है वो कॉन्करेंटली एक साथ डेवलप किए जा सकते हैं। ऑप्शन नंबर तीन पॉजिटिव था और यही इसका सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों, ये पेपर पूरा सॉल्व हो चुका है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप प्रीवियस ईयर के सभी पेपर के कंप्लीट सोल्यूशन को देखना चाहते हैं, साथ ही सीटेट के सभी सब्जेक्ट्स के pedagogy को डिटेल में पढ़ना और समझना चाहते हैं, तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर चैनल पर पहली बार विजिट करें तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।